हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। एक बार फिर से सभी का स्वागत है JANMEJAY CLASSES पर। दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी लेकर के आया हूं। इंडिया post office में जो gds की यानी कि साइकिल 5 की जो नई भर्ती आने वाली है उसका आज मैं कंप्लीट डिटेल देने वाला हूं दोस्तों। साथ ही साथ आपको बताने वाला हूं एज, एज क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन नहीं अप्लाई कर सकते हैं, चयन का प्रक्रिया क्या है, पूरी कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। लास्ट टाइम जो साई 1 से लेकर के साइकिल 4 में क्या हुआ, किन किन कारणों से बहुत सारे बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो रिजेक्ट हुए हैं, उन सभी कारणों का आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ दोस्तों। उससे पहले आपको बता दूँ, अगर आप चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, उसमें जाकर के आप सब्सक्राइब कर लीजिए। उसमें आपको नई नई भर्तियों से लेकर के नई नई नोटिफिकेशन का नई नई अपडेट आप लोगों को, साथ ही साथ नई नई प्रश्नों की जानकारी उस चैनल पर आप लोगों को मिलते रहेगी दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं दोस्तों, भारतीय डाक यानी कि इंडिया post office में gds यानी कि ग्रामीण डाक सेवा में साइकिल फाइव, साइकिल 5 के लिए जो भर्ती आने वाली है उसका नोटिफिकेशन कब तक आ जाएगा, आपको मैं इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं दोस्तों। सबसे पहले हम बात करते हैं टोटल वैकेंसी का। तो टोटल वैकेंसी कितना आएगा, ये सभी कैंडिडेट के मन में ये सवाल है दोस्तों। तो ये भी बताऊंगा, साथ ही साथ टोटल वैकेंसी के साथ साथ किन किन राज्यों में ज़्यादा वैकेंसी आएगी ये भी पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। मतलब आप लोगों को बता दूं कौन कौन से ऐसे राज्य हैं जहां पे पोस्ट की संख्या ज़्यादा रहेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दूं टोटल वैकेंसी। टोटल वैकेंसी आप लोगों को दोस्तों नोटिफिकेशन इसका सबसे पहले बता दूं, नोटिफिकेशन इसका तेईस, तेईस जनवरी 2023 ये इस दिन नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो पोस्ट एक्चुअली में तेईस जनवरी 2023 के आसपास आप लोगों को आ, कितना पोस्ट आ रही है वो मिल जाएगा देखने को दोस्तों। लेकिन उससे पहले कोई भी नहीं बोल सकता, लेकिन इतना मैं बोल सकता हूँ लास्ट टाइम कितना आया था दोस्तों, आ, उससे आधा या बीस हज़ार के आसपास तो आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो भी पूरा के पूरा 23 सर्कल के लिए दोस्तों। ये मिनिमम है दोस्तों, बीस हज़ार, बीस हज़ार पोस्ट मिनिमम, ये जो है दोस्तों बीस हज़ार पोस्ट मिनिमम है दोस्तों। लेकिन उससे पहले आपको बता दूं एलिजिबिलिटी इन पोस्टों में क्या रहेगा, यानी कि एक क्वालिफिकेशन क्या रहे जो कि हम बिना एग्जाम वाले gds की ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सके और उसमें चयन होने के लिए अपना दावा पेश कर सके। तो इसके लिए क्या रहेगा दोस्तों, सबसे इजी रहेगा दोस्तों, 10वीं पास है दोस्तों। 10वीं पास प्लस आपको साइकिल चलाने आना चाहिए। तो भारत, भारत में मेरे ख्याल से सभी को साइकिल चलाने आने आता होगा, एक आध दो को छोड़ करके, क्योंकि सबके जितने भी कैंडिडेट हैं या जितने भी बच्चे हैं सब साइकिल चलाना बचपन से ही स्टार्ट कर देते हैं। तो ये, ये तो कर लेंगे दोस्तों। साइकिल के साथ ही साथ आप जिस राज्य में या जिस स्टेट में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं या जिस सर्कल में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उस सर्कल का आपको लोकल भाषा आना चाहिए दोस्तों। तो ये बता दूं लोकल भाषा, लोकल भाषा। तो स्वाभाविक सी बात है दोस्तों, हम जिस राज्य में रहते हैं उस राज्य का भाषा तो हमको स्वाभाविक सी बात पता ही रहेगा, तो इस बात के लिए टेंशन मत रहिए। और ज़्यादातर भाषाओं में हिंदी प्रयोग होता है दोस्तों, तो हिंदी वाले राज्य में आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ राज्य जैसे साउथ इलाका हो गया, असम हो गया, इस सब में थोड़ा सा भाषा का डिफरेंट है, तो उतना टेंशन मत लीजिए, क्योंकि हिंदी वाले बहुत सारे स्टेट है। अगर आप हिंदी में हिंदी वाले में अप्लाई करना चाहते हैं तो बहुत सारे स्टेट है दोस्तों, तो टेंशन मत लीजिए इस बात का। और साथ ही साथ आप बता दूं दोस्तों, एज क्राइटेरिया क्या रहेगी, सबसे इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, ये भारत की ऐसा पहला वैकेंसी है जिसमें इतने ज़्यादा एज वालों को भी चांस मिलता है दोस्तों। तो कितना रहेगा आपको बताते हैं, चलिए। जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 18 से 40 साल के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, सुनते रहिए दोस्तों। ओबीसी में 18 से 43 वर्ष के कैंडिडेट, यानी कि इसमें 3 साल का एक्स्ट्रा, और एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट में 18 से 45 साल के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन पीडब्ल्यूडी, पीडब्ल्यूडी यानी कि विकलांग कोटा का अगर आपके पास सर्टिफिकेट है प्लस फोर्टी यानी कि फोर्टी चालीस परसेंट से ऊपर वाले कैंडिडेट मिनिमम चालीस परसेंट, उनको 18 से 50 साल का आयु में छूट रहेगा। यानी कि अगर आपका एज 18 से 50 साल के बीच है तो आप इस एप्लीकेशन में अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। आपके लिए सुनहरा मौका है दोस्तों। ऐसा भी कोई भी एग्जाम नहीं है जिसमें मेरिट बेसिस होता हो और इतना ईजी इसका टर्म एंड कंडीशन हो जिसमें आपका चांस रहे दोस्तों। लेकिन एक और बात है, इसमें आपका वीडियो को पूरा देखें दोस्तों, आपको जानकारी मिल जाएगा। सबसे पहले बता दूं इसका सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस इसका मेरिट बेसिस होगा दोस्तों। इसमें कोई भी यानी कि किसी भी प्रकार का रिटर्न एग्जाम, इंटरव्यू वगैरह ये सब नहीं होगा दोस्तों, तो इसमें टेंशन मत लीजिए। इसमें टेंथ क्लास का सिलेक्शन प्रोसेस में टेंथ क्लास का मेरिट बेसिस में यानी कि आपका टेंथ में कितना परसेंट है उसी के हिसाब से इसमें पदों की चयन होगा दोस्तों। टेंथ में परसेंट, टेंथ में परसेंट अगर आपका ज़्यादा है तो आपका स्वाभाविक सी बात है चांस रहेगा। लेकिन आपको इससे पहले साइकिल फोर से पहले क्या मांगता था, साफ साफ मैंडेटरी लिख देता था, बेसिक कंप्यूटर का बेसिक सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, ये रहता था। लेकिन इस बार दिखाया नहीं है, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आपको पूछता है दोस्तों। तो ये सबसे अच्छी बात ये रहेगी कि अगर आपके पास कंप्यूटर का बेसिक सर्टिफिकेट नहीं है तो जा कर के बनवा लीजिए, कोई सा भी कोर्स कर लीजिए दो महीना का और सर्टिफिकेट ले लीजिए दोस्तों। तो ये बात है बेसिक सर्टिफिकेट, ये तो रहेगा दोस्तों उतना। अब लास्ट भर्ती में जो पद आया था उसमें आप लोगों को बता दूं एक से लेकर के सात लिस्ट तक मेरिट आया था, यानी कि इतने बच्चे अवेलेबल नहीं मिल रहे थे, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हो रहे थे कि इसमें ज्वाइन ज्वाइन तो हो जा रहे थे लेकिन उसको छोड़ करके दूसरी पोस्ट में चले जा रहे थे। इससे बहुत सारे पदों की खाली हो जा रही थी, जिसका एक से लेकर के साठ लिस्ट तक आ गई थी दोस्तों। लेकिन आपको बता दूं दोस्तों, इस बार भी यानी कि कम परसेंट वालों का भी चयन होगा। जैसे असम स्टेट एक ऐसा सर्कल है दोस्तों, अगर आपको असमी भाषा आता है तो आप उसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, खास करके S T candidate, S C candidate, वहाँ पे सबसे कम कटअप गया था इस बार जो साइकिल फोर की भर्ती आई है उसमें। तो अगर आप असमी भाषा आता है आपको तो उसमें ज़रूर अप्लाई कीजिएगा उस सर्कल में दोस्तों, आपके लिए बेनिफिट रहेगा। और दूसरी बात आपको बता दूं दोस्तों, सबसे ज़्यादा वैकेंसी कब आएगी? तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी आप लोगों को दोस्तों, सबसे ज़्यादा सॉरी सबसे ज़्यादा वैकेंसी किस राज्य में रहेगी? तो सबसे ज़्यादा वैकेंसी दोस्तों यूपी, एमपी, वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु और राजस्थान, ये एक ऐसे स्टेट या ऐसे सर्कल में आ रहा है दोस्तों जिसमें आप लोगों को सबसे ज़्यादा वैकेंसी देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको बता दूं दोस्तों, एग्जाम फी के बारे में नहीं बताया हूं तो बता देता हूं दोस्तों, जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के सौ रुपये एग्जाम फीस है। पीडब्ल्यूडी फीमेल और एसटी एससी कैंडिडेट के लिए जीरो है दोस्तों। तो ये आप लोगों को जरूर जानकारी ले लेना है दोस्तों। और साथ ही साथ चैनल को अभी तक देख लिया है दोस्तों, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए मोर अपडेट के लिए। और साथ ही साथ आपको एक बात और बता दूं दोस्तों, gds की जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मेरे चैनल में उसको मैं डाल दूंगा, साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल में उसका नोटिफिकेशन भी डाल दूंगा। और अगर आप कोई सा भी भारत के कोई सा भी स्टेट से हैं तो आप टेंशन मत लीजिए, आपको लैंग्वेज की अगर प्रॉब्लम होती है तो आप टेलीग्राम चैनल में आइए, वहाँ पे आप लोगों को नई नई नोटिफिकेशन इंग्लिश प्लस हिंदी में आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ रेलवे विभाग से लेकर के पोस्ट विभाग या जितनी भी वैकेंसी है सभी में सभी के सभी इंडियन गवर्नमेंट वाले ट्विटर में है दोस्तों। तो ट्विटर ट्विटर में मैं कमेंट करके पूछते रहता हूँ कि ये भर्ती कब आएगी, कब आएगी सर, क्या ये झूठ है क्या सच है, क्योंकि इस चैनल पे आप जो भी देखते हैं वो पूरा सच रहता है दोस्तों, क्योंकि मैं बिना प्रूफ के कभी भी वीडियो नहीं बनाता, कोई भी नोटिफिकेशन के वीडियो नहीं बनाता, ये बात आप जान लीजिए दोस्तों। साथ ही साथ आपको एक बार और बता दूं, जो अंठानवे हज़ार पोस्ट आने वाली है उसके बारे में वहम है दोस्तों, अभी तक वो कोई भी अभी अभी तक उसके सिलसिले में कोई नोटिस नहीं आया है। शायद कभी कभी एक नोटिस आया था पंद्रह नवंबर का, उसमें साफ साफ बोला था उनसठ हज़ार जो पोस्ट है पोस्टमैन और मेल गार्ड का, इसका क्या है कुछ पदों का डिपार्टमेंटल एग्जाम लेगा दोस्तों, प्लस कुछ पदों के लिए बोला था कि एसएससी एसएससी सीएचएसएल के थ्रू एग्जाम लेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। तो आप टेंशन मत लीजिए, ये जैसे ही इसका नई नोटिफिकेशन नई प्रेस रिलीज होगा मैं आप लोगों को अपने चैनल और टेलीग्राम चैनल में आप लोगों को बता दूंगा दोस्तों। और साथ ही साथ अगर आप gds की वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो आप घबराइए नहीं, आप कहीं जाइए नहीं। मान लीजिए आपका साइकिल फोर में नहीं हुआ है तो आपका साइकिल फाइव में चयन जरूर होगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो आ, किसी गलती की वजह से उनका नाम उस लिस्ट में आया था लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करा पाया, तो उससे उनका सेलेक्शन नहीं हुआ। तो आप टेंशन मत लीजिए, साइकिल फाइव की वैकेंसी आने वाली है, आप तुरंत अप्लाई कीजिएगा, इसमें होगा। एक और बात आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों, साइकिल फोर साइकिल फोर में ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने फर्जी अंक यानी कि फर्जी अंक डाल दिया था, तो उसके वजह से आप लोगों को बता दूं दोस्तों साइकिल एक से लेकर के सातवां लिस्ट तक आना पड़ा। लेकिन इसके कारण वो फर्जी वाले तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने नहीं गए, लेकिन उसके कारण बहुत सारे बच्चों को परेशानी हुई। तो ये आप लोगों को सातवां ये साइकिल फाइव में देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि इस बार इस बार इंडिया पोस्ट ऑफिस ने साफ साफ सर्टिफिकेट अपलोड करने के लिए मंगेगा, क्योंकि उनको भी बहुत दिक्कत हुई एक भर्ती को, यानी कि मई में आया था दोस्तों, मई 2022 के आसपास ये भर्ती आई थी और कितना लास्ट तक खिंचाया आप सभी जानते हैं। आप सबको बता दूं अभी अभी इसका प्रक्रिया समाप्त हुआ है साइकिल फोर का, तो ऐसा दोबारा ना हो इसके बोल करके दोस्तों आप लोग देखिएगा, इस बार इस बार सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा जैसे एक से लेकर के तीन सर्कल में हुआ था। और साथ ही साथ अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो आपका परसेंट कितना भी हो आपके पास अगर स्थायी सर्टिफिकेट नहीं हो, अस्थायी भी चलेगा लेकिन स्थायी जरूरी रहता है दोस्तों विकलांगता प्रमाण पत्र, तो आप जा करके अपना निजी जिला या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या जिला चिकित्सालय में जा करके बनवा लीजिए, उसमें आपको बहुत फ़ायदा होता है दोस्तों। आप लोगों के लिए अलग पोस्ट तो आती है, अलग वैकेंसी आती है, लेकिन आप लोगों को अलग से जो मेन पोस्ट आती है उसमें भी आप लोगों को छूट मिलता है दोस्तों। तो ये बात आप लोग जान लीजिए दोस्तों, अगर आपके आप विकलांग है और विकलांगता सर्टिफिकेट नहीं है तो विकलांगता सर्टिफिकेट जा करके बनवा लीजिए। तो ये सब अपडेट है दोस्तों। और साथ ही साथ आपको बता दूं कि टेंथ का अगर सर्टिफिकेट, टेंथ पास आउट है, टेंथ का सर्टिफिकेट नहीं लाए हैं तो ले करके आ जाइए। और कुछ अगर टेंथ में मार्कशीट में कुछ आ, कुछ और नाम है, आधार कार्ड में कुछ और नाम है, तो ये सब थोड़ा चेक कर लीजिए दोस्तों। चेक करके और वैकेंसी से पहले ये सबको अपडेट कर लीजिए, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में छोटी छोटी बारीकियां देखी जाती है, तो आपका नाम फेल ना हो जाए या कट ना जाए, इसके लिए मैं ये सब अपडेट आप लोगों को दे रहा हूँ दोस्तों। तो फिर मिलते हैं नई जानकारी नई अपडेट के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए।